देखिए, एक शब्द है आमतौर से बोलचाल में लिखने पढ़ने में प्रयोग होता है, Completed. तो इस वीडियो में Completed का हिंदी और इंग्लिश में क्या अर्थ और मतलब होता है जानेंगे। आम बोलचाल में सेंटेंसेस में किस तरह से शब्द को प्रयोग करेंगे उसके बारे में भी जानेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखो, जो शब्द है Completed, एक्चुअल में ये कम्पीट है और यहाँ पर सेकेंड या थर्ड फॉर्म वर्ब का प्रयोग हुआ है Completed. इसका प्रयोग हम पास्ट पार्टिसिपल की तरह भी प्रयोग करते हैं, मतलब एज एन एडजेक्टिव प्रयोग होता है Completed. Completed का मतलब होता है try to be more successful in comparatively someone else, मतलब किसी दूसरे के मुकाबले में कम कामयाब होने की कोशिश करना को हम बोलते हैं Completed या कोशिश किया, मतलब दूसरे से जीतने या उससे आगे निकलने का प्रयत्न किया, मुकाबला किया। तो हिंदी में अर्थ हुआ Completed का होड़ लगाया, प्रतियोगिता में भाग लिया, प्रतिस्पर्धा किया, मुकाबला किया, बराबरी किया। इंग्लिश में इसके Synonyms आते हैं contested, fought, contended, battled, wrestled, challenged, took part, faced and etc. मतलब और भी इंग्लिश में इसके Synonyms हो सकते हैं। चलिए शब्द को सेंटेंसेस में यूज करके अच्छी तरह से समझते हैं। जैसे बोलेंगे, he has competed in comparatively few of the Commonwealth Games, मतलब उन्होंने तुलनात्मक रूप से कुछ ही राष्ट्रमंडल खेलों में भाग लिया। दूसरा एग्जांपल है कि Nepal competed for the first time as a country in the cricket match, मतलब नेपाल ने पहली बार एक देश के रूप में क्रिकेट मैच में मुकाबला किया, भाग लिया, हिस्सा लिया। ठीक है, तो उम्मीद आपने Completed शब्द को हिंदी और इंग्लिश में एग्जाम्पल के साथ में अच्छी तरह से समझ लिया है। Thanks for watching Educare desk.